हेलो एवरीवन, हम क्या डिस्कस कर रहे थे? nutrition in plants, ये हम डिस्कस कर रहे थे। इसके मोड्स ऑफ nutrition हम देख चुके थे, ऑटोट्रॉफिक है, heterotrophic है। heterotrophic में फर्दर टू डिविजन्स होते हैं, parasitic mode of nutrition and saprophytic mode of nutrition. ठीक है, पैरासिटिक में एक पैरासाइट होता है, एक होस्ट होता है। और सैप्रोफिटिक मोड ऑफ nutrition में एक सैप्रोफाइट होता है कि जो कि dead and decaying organic matter पे डिपेंड करता है। आज हम पढ़ेंगे कि इनके अलावा भी जो प्लांट है वो अपना फूड, कुछ जो प्लांट्स हैं वो अपना फूड प्रिपेयर कर सकते हैं। उन प्लांट्स को हम क्या कहते हैं? एक टाइप के प्लांट आते हैं insectivorous Plants. नाम से ही शो हो रहा है insectivorous plant, मतलब जो कि insect ईटिंग प्लांट्स हैं उनको बोलते हैं insectivorous Plants. Insect ईटिंग कैसे? जो ये प्लांट है ये इंसेक्ट्स को कंज्यूम करते हैं, इंसेक्ट्स को खाते हैं। जो insectivorous Plants होते हैं वो ग्रीन भी हो सकते हैं या फिर नॉन ग्रीन प्लांट भी हो सकते हैं। ठीक है, दोनों तरह के प्लांट हो सकते हैं इंसेक्टिवोरस में, ग्रीन भी आते हैं और नॉन ग्रीन प्लांट भी आते हैं। लेकिन ये इंसेक्ट्स को खाते हैं, क्यों खाते हैं? चलो आपने कहा कि ग्रीन प्लांट है और हमने डिस्कस भी किया कि जो नॉन ग्रीन प्लांट है वो क्या करता है, वो भी फोटोसिंथेसिस करता है। अगर आपको याद हो तो रेड, ब्राउन, ये जो कलर की लीव्स होती हैं इनमें भी फोटोसिंथेसिस हो रहा था। क्यों? क्योंकि ये जो कलर है ये ग्रीन कलर को मास्क कर रहा था, इस वजह से इनका ये कलर दिख रहा था, लेकिन फोटोसिंथेसिस तो हो रहा था। तो insectivorous Plants ग्रीन या नॉन ग्रीन दोनों हो सकते हैं। इन प्लांट्स के अंदर क्या होता है, कुछ जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो कंप्लीट की जाती हैं किससे? फोटोसिंथेसिस से। और बाकी की बची हुई रिक्वायरमेंट्स हैं वो किससे? इंसेक्ट से पूरी की जाती हैं। इनकी फूड की जो रिक्वायरमेंट है वो कुछ तो फोटोसिंथेसिस कंप्लीट करता है, कुछ इंसेक्ट्स करते हैं, वो खाएँगे इंसेक्ट को। अब समझने वाली बात है, प्लांट है, जैसे हमारे मुंह होता है, चलो मुंह में से खाना चला गया, प्लांट है, प्लांट के तो मुंह भी नहीं होता है, प्लांट कैसे खाना खाता है? या मुंह देखा है किसी ने प्लांट के? हाँ भाई उसके मुंह था, हमने उसके मुंह में खाना दिया और उसने खा लिया। ऐसा कुछ भी नहीं होता, प्लांट के पास कोई मुंह नहीं होता। क्या होता है, एक प्लांट जिसका हम एग्जांपल लेते हैं इसमें क्या होता है कि ये जो लीव्स होती हैं, इन लीव्स की जो आगे का जो पोर्शन होता है, जो पार्ट होता है, वो क्या बना लेता है? जग देखा है? सबके घर पे जग होते हैं, ये मत कहना कि जग भी नहीं देखा आपने। हाँ थोड़ा बहुत हो सकता है उल्टा पुल्टा बन गया हो। ठीक है, ये जग है, ये जग का मुंह है। जग के ऊपर ढकने के लिए ढक्कन भी तो आता है, ये इसका ढक्कन है। तो कुछ प्लांट्स में क्या होता है कि ये जो लीफ है, इस लीफ का आगे वाला जो पोर्शन होता है, लीफ पार्ट जो होता है, वो क्या करता है, वो मॉडिफाई होता है और मॉडिफाई होके कैसे स्ट्रक्चर बनाता है, पिक्चर लाइक, घड़े की तरह। घड़ा देखा है, या फिर जग लाइक, ठीक है, इसकी तरह स्ट्रक्चर बना लेता है। और ये जो लीफ का एपेक्स पार्ट है, जो टिप पार्ट है, ये मॉडिफाई होता है। यहाँ से ये पार्ट मॉडिफाई हुआ, फिर उसके बाद ये जग लाइक स्ट्रक्चर बन गई। फिर क्या होगा कि यहाँ से ये वाला जो पोर्शन है ये मॉडिफाई होता है और मॉडिफाई होके क्या बनाता है, लिड। अगर इसको अलग से हम जग को निकाल के देखें, ये देखिए, ये कोई जग है, जग या पिक्चर लगा लो आप, ये इसका लिड है, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये लीफ का जो अपेक्स, जो टिप पोर्शन होता है, वो मॉडिफाई होकर लिड बनाता है और उससे फर्दर जो पोर्शन होता है उससे आगे वाला वो मॉडिफाई होके ये जग लाइक स्ट्रक्चर और पिक्चर लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, घड़े की तरह। इसमें क्या होता है कि कुछ हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होती हैं, वो हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स क्या होती हैं, डाउनवर्ड डायरेक्शन में पॉइंटेड होती हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। अब क्या होगा, अब देखो आप कुछ बना रहे हैं जग में, आपने जग का ढक्कन खुला छोड़ दिया तो उस जग में आके कुछ तो गिर सकता है ना। जैसे इसी टाइम का बारिश का मौसम लगा लो आप, बारिश के मौसम में क्या होता है, बहुत सारे मच्छर निकलते हैं, तो आप किसी भी बर्तन को खुला छोड़ दो, उसमें कुछ रख दोगे तो वहाँ आके मच्छर बैठ जाता है, उसके अंदर गिर जाता है, तो वो तो किसी काम का नहीं रहता, वेस्ट हो जाता है हमारे लिए, हम फेंक देते हैं। लेकिन जो ये पिक्चर लाइक, जो ये घड़े लाइक बन गया इस प्लांट का, मॉडिफाई होके लीफ पार्ट का, इसमें क्या होता है, जैसे ही insect आएगा, इंसेक्ट ने एंट्री की, लेकिन उसका कोई एग्जिट पॉइंट नहीं है, घुस तो गया बेचारा, लेकिन अब बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा है उसे। तो ये क्या करेंगे, ये जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स दिख रही हैं, ये इस इंसेक्ट को अंदर की साइड ट्रैप कर लेंगी। जैसे ही अंदर की साइड ट्रैप कर लेंगी तो ये जो लिड है, ये जो ढक्कन है, ये क्लोज हो जाएगा। क्लोज होते ही ये इंसेक्ट कहाँ आ चुका है, यहाँ आ चुका है। क्या था ये जो था हमारी ये स्ट्रक्चर थी, इसके ऊपर लिड लग चुका है और यहाँ पे हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, इंसेक्ट है वो यहाँ पहुँच चुका है। अब क्या होगा कि ये जो पिक्चर लाइक जो मॉडिफाइड पार्ट है, इसकी जो वॉल्स हैं, ये जो वॉल्स हैं, ये वाली और ये वाली, ये जो वॉल्स है ये सीक्रीट करती हैं क्या, डाइजेस्टिव जूसेस। हमारे स्टमक में भी डाइजेस्टिव जूसेस सीक्रीट होते हैं ना फूड को डाइजेस्ट करने के लिए। तो ये जो वॉल्स है ये डाइजेस्टिव जूसेस सीक्रीट करेंगी, वो डाइजेस्टिव जूसेस क्या करेंगे, इस इंसेक्ट को डाइजेस्ट कर देंगे। ठीक है, इंसेक्ट का डाइजेशन हो जाएगा। जैसे ही इंसेक्ट डाइजे-, डाइजेस्ट होगा तो हमारे, अ, डाइजेस्टिव सिस्टम की तरह जैसे क्या होता है कि न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब होते हैं ना हमारे फूड में से, मोस्ट ऑफ तो स्मॉल इंटेस्टाइन में हो जाते हैं और बाकी के बचे हुए कुछ थोड़ा बहुत वाटर वगैरह होता है वो लार्ज इंटेस्टाइन में होता है एब्जॉर्प्शन। तो वैसे ही जो इंसेक्ट था उसका डाइजेशन हो गया डाइजेस्टिव जूसेस से। अब क्या होगा कि ये जो pitcher plant था, इसकी जो picture like, pitcher like jug like जो लीफ थी, ये क्या करेगी, ये न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करेगी यहाँ से। ठीक है, अब वो न्यूट्रिएंट्स कौन से होंगे जिनको ये एब्जॉर्ब करेगी, nitrogen containing compounds, nitrogen को एब्जॉर्ब करती है। क्यों? हमने डिस्कस किया था nitrogen कैसे मिलता है प्लांट को, अगर आपको याद हो कि जो नाइट्रेट्स होते हैं उसकी फॉर्म में प्लांट को nitrogen मिलता है, क्योंकि प्लांट जो एटमॉस्फेरिक nitrogen होता है उसको डायरेक्टली यूटिलाइज नहीं कर सकता, बल्कि सॉइल के अंदर कुछ बैक्टीरिया होते हैं वो इसको नाइट्रेट्स में कन्वर्ट करते हैं, तब प्लांट को मिलता है। लेकिन इसको nitrogen की रिक्वायरमेंट क्यों पड़ी, क्या इसकी सॉइल में nitrogen नहीं आया? तो जो insectivorous plant हैं वो ऐसी जगह ग्रो करते हैं जहाँ पे जो सॉइल होती है उसमें nitrogen सफिशिएंट अवेलेबल नहीं होता।
nitrogen insufficient होता है, तो इनकी जो रिक्वायरमेंट है वो कंप्लीट नहीं हो पाती, फुलफिल नहीं हो पाती, तो इन्हें nitrogen को इस इंसेक्ट से प्रिपेयर करना पड़ता है और बाकी प्रोडक्ट्स ये फोटोसिंथेसिस से प्रिपेयर करता है। तो इसमें दो तरह का हो गया, एक तो फोटोसिंथेसिस कर रहा है ये, दूसरा इंसेक्ट को भी खा रहा है। फोटोसिंथेसिस के बेसिस पे अगर हम बात करें इसको ऑटोट्रॉफिक बोल सकते हैं, लेकिन इंसेक्ट भी खा रहा है, तो कुछ तो हेटेरोट्रॉफिक के कैरेक्टर भी तो हुए ना, दूसरे ऑर्गेनिजम्स को कंज्यूम कर रहा है। तो जो insectivorous Plant होते हैं इनमें heterotrophic मोड ऑफ nutrition होता है। हेटेरोट्रॉफिक कंप्लीट नहीं होता, पार्शियल हेटेरोट्रॉफिक, कुछ हेटेरोट्रॉफिक होता है कुछ ऑटोट्रॉफिक होता है। तो partial heterotrophic mode of nutrition होता है इनका, ठीक है। कुछ फोटोसिंथेसिस से प्रिपेयर किया, कुछ इंसेक्ट को खा के प्रिपेयर किया। इंसेक्ट से सिर्फ nitrogen लेते हैं और बाकी जो फूड प्रोडक्ट है वो फोटोसिंथेसिस से प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो इसका एग्जाम्पल जैसे पिक्चर लाइक स्ट्रक्चर बन रही है, तो pitcher plant घड़े के आकार वाला, इसमें ऐसे ही और भी लीफ होती हैं, वो लीफ भी ऐसे ही ये स्ट्रक्चर बनाती हैं, ये लिड बन गया, ठीक है। तो ये इंसेक्ट को कैप्चर करते हैं, डाइजेस्ट करते हैं। तो ये होता है कि जो, अ, प्लांट्स हैं वो दोनों टाइप से अपना फूड प्रिपेयर कर सकते हैं, फोटोसिंथेसिस भी कर सकते हैं और दूसरे ऑर्गेनिजम्स को कंज्यूम भी कर सकते हैं। दूसरे ऑर्गेनिजम्स को ये कंज्यूम करते हैं, इंसेक्ट्स को कंज्यूम करते हैं। इस बेसिस पे insectivorous Plants को कार्निवोरस भी कहा जाता है, ठीक है। कार्निवोरस किस लिए कहा जाता है? क्योंकि ये दूसरे इन एनिमल्स को कंज्यूम करते हैं। हर्बीवोर जो प्लांट को खाते हैं, कार्निवोर जो दूसरे ऑर्गेनिजम्स को खाते हैं। ये तो आपने पढ़ा ही है, पीछे सिक्स क्लास में आ चुका है ये, ठीक है। तो इन्हें कार्निवोरस भी कहा जाता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टडी करेंगे कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जिनमें दो प्लांट्स का कॉम्बिनेशन होता है, प्लांट वन और प्लांट टू। उसमें एक प्लांट है वो एक फंक्शन परफॉर्म करेगा, दूसरा प्लांट है वो दूसरा फंक्शन परफॉर्म करेगा और दोनों मिलके अपनी लाइफ को स्टेबलाइज करते हैं, ठीक है। तब जाके इनकी लाइफ चलती है। किसी एक की भी एब्सेंट हो जाए तो क्या होता है, जल्दी से ये सर्वाइव नहीं कर पाते। कुछ होते हैं जो सर्वाइव कर जाते हैं। तो ये हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। होप्स आपको insectivorous Plants का समझ आ गया हो कि क्या होते हैं insectivorous Plants. आप इस टॉपिक को रिवाइज करना अच्छे से, ठीक है, लर्न करना। Thank you very much. Be safe and be happy.